56 इंच किसी मनुस का सीना देखा है, भैस का सीना होता है, किसी जानवर का सीना होता है बताओ किसी मनुस का अगर सीना है, 56 इंच वाला तो मुझे बता दो अरे 5 साल बिदेश का दोरा किया तो अडानी के लिए काम किया कानून पे भरोसा रहता तो अब तक वो आयरेश्ट होता और जेल के अंदर होता लेकिन इन बेटियों के साथ जो अन्याय हो रहा है तो यह आज आगे नहीं आ रहे आज यह करनाटक में ब्यस्त हैं संगर्स कर रही है सफलता इनको निश्चित मिलेगा चाहे आज मिले चाहे कल मिले सरकार को जुकना है यह बात तैह है क्या होता यह भासा नेता का दरवाजे पर काम है घर के अंदर काम नहीं है हर हर मोदी घर घर मोदी कैसे हो गया घर घर मोदी मुझे काम दिख रहा है मोदी जी का जुमला अच्छा छोड़ते हैं पहले की सरकारों में धर्दा परदर्शन होता था 24 गंटे में सुनबाई होती थी अगर 24 गंटे के लिए अमरे नंसन रहत अरे वो नेता है अब वो खिलाडी नहीं है जो राजनितिक दल में जोएन कर लिया वो नेता है एक जड़ है नरेद मोदी और उसकी साखाए है सांसाद मंतरी तो जड़ को कहा जाता है ना कि तेणियों को कहा जाता है देश का नाम हमारे देश के परदान मंतरी भाजपा के परदान मंतरी खराब कर रहे हैं उनको चुनावी रेलियों के लिए पूरा टैम है लेकिन अब इसकार में सिखा सीग अब दिल्ली के जंतर मंतर पे मौझूद हूँ अभी हमारे साथ हैं दानेस्वर महतो जी ये लगात्तार पहलवानों और जो भी मुद्दे होते हैं देश में गर्मा गर्म मुद्दे चल रहे होते हैं उसमें ये बोलते हैं अपनी बात खुलकर अधन में और हम इंसे बात करेंगे कि 17 दिन आज चल रहा है और आपको क्या लग रहा है कि ये जो बेटिया मांग कर रही है इन पे भी तमाम तरीके के सवाल उठाये जा रहे हैं इनको नियाए मिलेगा बिना संघर्ष के कुछ पराप्त नहीं होता है संघर्ष कर रही है सफलता इनको निष्चित मिलेगा चाहे आज मिले चाहे कल मिले सरकार को जुकना है ये बात तैय है अब वो कितनी जल्दी जुकती है कितना लेट जुकती है ये आने वाला समय बताएगा लेकिन सरकार को जुकना है इस लोग बोल रहे हैं कि ये F.I.R. दर्ज हो चुकी है इन लोगों को कानून पे भरोसा रखना चाहिए कानून अपना काम करेगी वेवज़ा धरना दे रहे हैं इने जाना चाहिए देश का नाम खराब कर रही है देश का नाम ये नहीं खराब कर रहे हैं देश का नाम हमारे सांसद महोदे खराब कर रहे हैं देश का नाम हमारे देश के परदान मंतरी भाजपा के परदान मंतरी खराब कर रहे हैं उनको चुनावी रेलियों के लिए पूरा टैम है लेकिन देश का गौरब बढ़ाने वाली बेटियों के लिए कोई ख्याल नहीं है जब उनको फोटो खिचवाना रहता है तो वो कह देती है कि ये मेरे परिवार का सदस है लेकिन जब उन बेटियों के साथ में बात है मोदी जी के पास बेटी नहीं है ना परिवार नहीं है तो वह क्या जानने गए कि परिवार क्या होता है बेटी क्या होता है बेटिया क्या होता है ये मोदी जी के पास ग्यान नहीं है इसलिए उनको जब चुनाव जीतना होता है तो फोटो खिचाने के लिए आगे आ जाते हैं ल एक पेड़ है ना पेड़ की कितनी डाड़ियां मतलब है न तो उसी तरह से सरकार है एक जड़ है नरेद मोदी और उसकी साखाएं है सांसाद मंत्री तो जड़ को कहा जाता है ना कि तेणियों को कहा जाता है कानून पे भरोसा रहता तो अब तक वो आरेश्ट होता और जेल के अंदर होता पहले भी ये बेटियां धरना पे बैठके गई थी लेकिन तीन महिना कुछ कानून कोई कारवाई नहीं हुई कोई एफाराई दर्ज नहीं हुई तब ये दुबारा धरने पे आई है आई है ना तो इसका मतलब तीन महीने सरकार कुमकरन की नींद में सोई हुई उन्होंने सोचा मामला रफाद अपाओ गया अरे तो पीटी उसा जो महिला है अरे वो नेता है वो खेलाडी नहीं है जो राजनितिक डल में जोएन कर लिया वो नेता है वो पार्टी के बिसे में सोचेगा वो पार्टी के हिसाब से चलेगा ना के वो खेलाडियों के हिसाब से चलेगा खेल मंत्री भी आये थे उन्होंने का आप लोग धरना पार्टी कहा है सिरफ नाम के मंत्री और संत्री रह गये हैं जमीनी हकीकत क्या है आप यह देखिए क्लमीनी हकीकत यह कि इन लोग को आप घर जाना चाहिए यहाँ पे बेकार मिला आप जाके कह दीजिए कि आप लोग घर चली जाएए और आप आपको इंसाफ मिल जाएगा कानून पर भरोशा था तीन मही ने इंतिजार किया जब तीन महीने में कोई कारवाई नहीं हुई सुप्रीम कोट आधेश देता है एफ़राईदर्ज करने के लिए तब तो एफ़राइदर्ज हो रहा है इसका मतलब परसासन कहीं न कहीं दवाव में है सरकार के परसासन निश्पक्ष नहीं है परसासन दवाव में काम कर रही है अरे मोधी जी पर आप बार बार जो लांचन लगा रहे है मोदी जी जो है मोदी जी तो खुद एक कट पुतली है मोदी जी परधान मंत्री कहा है इसके कट पुतली है अडानी के अडानी के और ये बोल पे ना मोदी जी अडानी के कट पुतली है आप को नहीं लगता है अडानी के कट पुतली है अमें तो लगता है मोदी जी का 56 इंच का सीना है 56 इंच किसी मनुस का सीना देखा है भैस का सीना होता है किसी जानवर का सीना होता है बताओ किसी मनुस का अगर सीना है 56 इंच वाला तो मुझे बता दो आप अरे हमारे मोदी जी ऐसी सी अगर किसानों का साथ होता, किसानों को साथ देते तो एक तेरा महिने के लिए धरना नहीं होता, अगर इनका साथ देते तो ये धरने पे नहीं बैठे रहते, पहले की सरकारों में धरना परदर्शन होता था, 24 गंटे में सुनबाई होती थी, अगर 24 गंटे के लिए अमरे नंसन रहत, कोई करता था, तो मंत्री आते थे उसका धरना तुड़माने के लिए, अभी आप 17 दिन लोग प्रिये पार्टी होने से कोई बड़ा नहीं हो जाता है, बड़ा काम करने से कोई बड़ा होता है, देश में उनमात फैला के बड़ा बने हैं, वैसे ही चले जाएंगे आपको काम नहीं दिख रहा है BJP का, पाकिस्तान थर-thर काप रहा है, चाइना थर-thर काप रहा है, मुझे काम दिख रहा है, मोदी जी का जुमला अच्छा छोड़ते हैं, मन की बात बहुत अच्छा बोलते हैं, लेकिन काम की बात देश में कभी, मैं तो कह रहा हैं, परसा हर गर मोधि घर में किसी नेता को आज तक बिठाए हूआ अभ ले गए हो किसी को दाहित बनाना है क्या मोधी को क्या होता ये भासा नेता का दरवाजे पर काम है घर के अंदर काम नहीं है हर हर मोदी घर घर मोदी कैसे हो गया घर घर मोदी तो 142 करोर जनता है ना सारा भोट मोदी को ही पढ़ना चाहिए था तो 30% क्यों पढ़ा 70% देश में उस टेम में खिलाप थे और आप कितना खिलाप हैं तो आप देख लो मोदी जी जो है दूसरे देश से कोई नहीं पसंद करता जब से मोदी जी आएं दूसरे देश से रिस्ता अच्छा हो रहा है अरे 5 साल बिदेश का दौरा किया तो आडानी के लिए काम किया देश के लिए काम नहीं किया और आज भी मोदी जी महिने में एक वारी मन की बात जो सुनाते हैं वो काम की बात नहीं करते देश की वो मन की बात करते हैं किया है बिर्च भूसन एक सांसद है चालिस मुकदमें है ना तो उसका भी मिला देना चाहिए था योग आधितनात को उसी की तो भासा है कि हम गुंडों को मिला देंगे मोधी से कहके इन बच्चीयों के साथ यह उन्सोसन किया था क्या मोधी से पूछ के बिर्जभुसन ने यह उन्सोसन किया था इन बच्चीयों के साथ बोले क्या लग रहा है आपको विश्वास पूरा उठ चुका है कानून बेवस्था पर दे देखे कानून बेवस्था पेसे किसी को विश्वास नहीं उठा है सिस्टम क्या है कि परसासन हमारी सरकार के दबाओं में काम कर रही है उनको भी अपने बाल बच्चे पालने हैं बड़ी मुश्किल सा नौकरी हासिल किया है तो मजबूरी है परसासन के लोग मुझे गले लगाते हैं कि कोई तो है हम नहीं बोल सकते हैं लेकिन कोई तो है जो बोलता है तमाम लोग इनी पे सवाल उठा रहे हैं कि ये लोग परिवार बात कर रहे हैं राजबात कर रहे हैं जाती बात कर रहे हैं हमसे इंभी कोई जाती बात करने वाला है हम लोग जोड़ने वाले हैं तोड़ने के लिए देश के पदान corre बैठे हुए तो कपड़े देख के पैचान लेते हैं तो कुछ नहीं है वो कुछ नहीं है यह देखिए हम लोगों ने भी इनसे बात की और यह लगातार जो हैं सवाल उठा रहे हैं मोदी पे और योगी पे तमाम लोग बोल रहे हैं और यह अबुपेंद्र इनका क्या नाम है यह थे हमारे साथ अनेसर मातो जी और इन्हों ने भी बोला जिस तरीके का जवाब दिया सब लोग इसे सहमत हो सकते हैं लेकिन सवाल इनका जाय जाय की मोदी जी क्यूं नहीं बोल रहे हैं अभी तक